पांच सीट लेकर के आप लोग नरेंद्र मोदी को chirag paswan आंख दिखा रहे हैं, डरा रहे हैं कि हम छोड़ देंगे।
जहाँ तक कि राम भक्त हनुमान है तो राम के बिना हनुमान नहीं चलते और हनुमान के बिना राम नहीं चलते।
bjp के एक नेता ने ही chirag paswan पर केस कर दिया, तो आपसी उठापटक तो है।
कौन bjp के नेता केस किए हैं भाई? वो bjp के नेता थोड़ी है। rjd वाले लोगों के पास अब कोई काम नहीं बचा हुआ है। अब सिर्फ कि जो लोग अच्छा काम कर रहे हैं उसके बारे में गलत अफवाह बाजार में फैलाना। को
बिहार के संदर्भ में यह सच्चाई तो नहीं है, बिहार के यादव rjd से आगे देख ही नहीं सकते।
देख, कोई एक आप ऐसा जात बताइए कि जहां पर उनकी सम्मान और उनकी इज्जत और उनकी वोट नहीं है। कोई भी जाति, कोई भी क्षेत्र का आप उठाइए। मैं स्वयं यादव जाति से आता हूँ, यादव लोग भी उनको वोट करते हैं। चाय दुकान, पान दुकान पे घूम घूम के ये अफवाह उठा रहे हैं कि chirag paswan की पार्टी टूट गई तो ऐसे हो गया। ये सब चीज़ अफवाह में।
chirag paswan केंद्रीय मंत्री, लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के अध्यक्ष और रामविलास
बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट का जो विजन है, जो काम करने का तरीका है, वो निश्चित रूप से हर लोग उनको सपोर्ट करते हैं और उनको दुलार और प्यार देते हैं।
bjp से अलग हो सकते हैं और विधानसभा चुनाव अलग लड़ेंगे। खेमे में, राजनीतिक खेमे में जो है बड़ी बहस छिड़ी हुई है कि आखिर chirag paswan का अगला कदम क्या होगा, क्या मोदी के हनुमान जो हैं वो उनसे रुष्ट हैं, नाराज़ हैं। इसी सब तमाम मुद्दों पर बात करने के लिए हमारे साथ लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के प्रदेश प्रवक्ता जितेंद्र यादव हैं, उनसे पूछेंगे आखिर क्या बात है, क्यों रुष्ट नजर आ रहे हैं, अलग तेवर क्यों दिखा रहे हैं chirag paswan?
कौन बोल रहे हैं रुष्ट है?
खबरों में है बिल्कुल,
और देखिए, खबर तो आप लोग चलाते रहते हैं। विरोधी दल जो हैं, विरोधी पार्टी जो हैं, अनाप शनाप उनके पास कोई मुद्दा है नहीं। वो बिहार के हित के बात कभी करते नहीं हैं, बिहार के जनता के बारे में सोचते नहीं हैं। उन लोगों के पास यही सिर्फ मुद्दा बचा हुआ है, जो मुद्दा बेफिजूल का, जिसका कोई मतलब नहीं है, वो तरह तरह को उठाते रहते हैं। कल भी आप देखे हैं कि हमारे नेता chirag paswan जी गृह मंत्री से, अमित शाह जी से मिल रहे हैं। हम लोग के पार्टी में, एनडीए में किसी तरह के कोई अनबन, किसी तरह के हम लोगों के अंदर कोई न विखार है और न ही किसी तरह के द्वेष है।
खबरों में कुछ तो सच्चाई होती है तभी हवा फैलती है।
देखिए, खबरों में क्या सच्चाई है? bjp वाले एक नेता जो थे वो देखे कि तरह तरह के, तो उन पर क्या एक्शन रिएक्शन लिया गया। तो ये सब एक मसाला चाहिए। जनता के कामों पे लोगों को ध्यान नहीं है, जनता के विकास का कोई मतलब लोगों में नहीं है। वो सिर्फ कौन कहाँ अच्छा काम कर रहा है इसके बारे में सोचना है और उसके बारे में गलत अफवाह उठाना।
अच्छा, एनडीए गठबंधन में उठापटक तो है, इसको लेकर के तो आप स्वीकार किए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं, चाहे वक्फ बोर्ड का मुद्दा हो या क्रीमी लेयर का मुद्दा हो, आपसी सहमति नहीं बनी, फिर bjp के एक नेता ने ही chirag paswan पर केस कर दिया, तो आपसी उठापटक तो है।
कौन bjp के नेता केस किए हैं भाई? वो bjp के नेता थोड़ी है। देखिए, उसमें तो साफ राकेश सिंह bjp में है नहीं, उसका लेटर मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, वो तो साफ लिखा हुआ है, वो जुड़ा हुआ है, वो तो सदस्य भी नहीं है, उनके पास bjp के न कोई सदस्यता है।
राकेश सिंह कौन है? bjp से तो नाम जुड़ा हुआ था उनका।
अब उस तरह के लोग, तरह तरह के लोग हैं बिहार में, देश में घूम रहे हैं, जिनके पास न कोई मुद्दा है, न काम करने का विजन है। हमारे नेता chirag paswan जी हमेशा जनता के हित के बात करते हैं और जनता के काम की बात करते हैं।
खबरें ये आ रही हैं कि पाँच सीट लेकर के आप लोग नरेंद्र मोदी को chirag paswan आंख दिखा रहे हैं, डरा रहे हैं कि हम छोड़ देंगे।
अच्छा देखिए, ये सब हमारे नेता कतई नहीं करते। हमारे नेता देखे हैं कि नरेंद्र मोदी जी के काम, नरेंद्र मोदी जी के जो कर, काम करने का जो जो स्टाइल है, काम करने का जो तरीका है, उस पर वो निश्चित रूप से हमारे नेता chirag paswan जी सहमत रहते हैं। और रात दिन और chirag paswan जी बिहार के और बिहारी के बारे में हर एक लोग जो हमारे यहाँ रोज़गार मिले, हमारे यहाँ अच्छा स्वास्थ्य की व्यवस्था हो, महिलाएं कैसे स्वस्थ अच्छा से रहे, ये सारा चीज़ों पे रात दिन मेहनत करते रहते हैं। ये सब चीज़ों पे हमारे नेता बिल्कुल नहीं रहते हैं। और जहाँ तक कि राम भक्त हनुमान है, तो राम के बिना हनुमान नहीं चलते और हनुमान के बिना राम नहीं चलते।
राजद वालों का कहना है कि bjp तोड़ने में बहुत तेज है, chirag paswan के कुछ सांसद जो हैं उनके खेमे में जा चुके हैं, इसलिए chirag paswan इतने बौखला गए हैं कि अब अलग अलग होने का तय कर लिया है।
देखिए, आज भी आप देखे हैं कि हम लोग के पांचों सांसद सब एक जगह रहते हैं, सब आज हम लोग के साथ में, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष के साथ में आवास पर। देखिए, ये सब तो कहना rjd वाले लोगों के पास कोई काम नहीं। जा कर के rjd वाले लोग अगर समाज और जनता के बीच जाते तब तो उनको पता चलता ना कि बिहार में क्या समस्या। कुछ समस्या के मुद्दा पे बात करना चाहिए। जो लोग अच्छा काम कर रहे हैं उन पर कीचड़ कैसे उछाला जाए, उनको पैर में लंघी कैसे मारा जाए, यही काम रह गया है। rjd वाले लोगों के पास अब कोई काम नहीं बचा हुआ है। अब सिर्फ कि जो लोग अच्छा काम कर रहे हैं उसके बारे में गलत अफवाह बाजार में फैलाना, राजनीतिक गलियारों में गलत अफवाह फैलाना। कुछ लोग 10 20 50 लोग बैठे हुए हैं जो तरह तरह के हर चाय दुकान, पान दुकान पे घूम घूम के ये अफवाह उठा रहे हैं कि chirag paswan की पार्टी टूट गई तो ऐसे हो गया। ये सब चीज़ अफवाह में है, ये सब चीज़ कोई नहीं है। हमारे नेता chirag paswan जी काम करने पे भरोसा करते हैं। सारा सांसद हमारे साथ हैं, हर लोग हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष के साथ कंधे में कंधे मिला करके विकास में लगे रहते हैं। हर लोग अपने क्षेत्र में काम में लगे रहते हैं।
खबरें तो ये भी आ रही है कि चिराग और तेजस्वी एक होने वाले हैं, राजद खेमे में जो है एक खुशी की लहर है, कह रहे हैं कि एकदम साथ में आ जाएंगे दोनों भाई।
देखिए, ये सब बिल्कुल ये सब ये सब ये सब बिल्कुल ये सब बिल्कुल गलत बात है। हमारे नेता एनडीए में हैं और हमारी पार्टी एनडीए में मुस्तैदी के साथ है और हम लोग बहुत मजबूती के साथ 2025 के विधानसभा चुनाव लड़ेंगे और 220 सीट और 230 सीट हम लोग जीतने का काम करेंगे।
अच्छा, ये इसमें कितनी सच्चाई है कि chirag paswan दलितों के नेता बनना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि अगर bjp के साथ रहे तो ऐसा नहीं हो पाएगा, अकेले नेता नहीं बन पाएंगे, इसलिए अकेले की राह जो है देख रहे हैं।
देखिए, नेता नहीं बन पाएंगे, वो तो नेता हैं।
दलित के बड़े नेता हैं,
आज आप दलित के बड़े नेता हैं, सब सब जाति के नेता हैं, वो सिर्फ दलित का नहीं है। कहीं भी कोई घटना देखिए जा, देखिए देखिए जाति के तो नेता हैं ही कि जाति के हर लोग ना उनको स्वीकार करता है, लेकिन और भी आप जाति के बात करेंगे तो कोई एक आप ऐसा जात बताइए कि जहां पर उनकी सम्मान और उनकी इज्जत और उनकी वोट नहीं है।
जिस जाति से आते हैं उस जाति के बड़े नेता बोलेंगे क्या
कोई भी जाति, कोई भी क्षेत्र का आप उठाइए। मैं स्वयं यादव जाति से आता हूँ, यादव लोग भी उनको वोट करते हैं। आपने देखा, अरे आप देखिए हाजीपुर में जाकर उठा के देखिए, हाजीपुर के लोकसभा में आप हर एक विधानसभा उठा के देखिए।
अच्छा करते हैं। बिहार के संदर्भ में यह सच्चाई तो नहीं है, बिहार के यादव rjd से आगे देख ही नहीं सकते।
देखिए ये वो हर लोग के ये बोलने के लिए, लेकिन जब आप जाएंगे धरातल पे जाएंगे ना, जब क्षेत्र में जाएंगे तब आपको पता चलेगा।
अच्छा,
आने वाला समय में आपको पता चल जाएगा कि यादव कितने उनको वोट देते हैं।
यानी आपको कहना है कि हाजीपुर में के जो यादव हैं वो chirag paswan पे भरोसा करते हैं।
सब जगह के पूरे बिहार के ज़्यादा भरोसा करते हैं, हर जाति के लोगों काम करते हैं वो। प्रतिदिन जब वो पटना आते हैं तो आप देखेंगे, आप अगर कभी आपको मौका मिले तो आप आइए आवास पे कि राघोपुर से लेकर के महुआ, लालगंज, महना, अरे भाई मैं राघोपुर के बगल के मैं लोग हूँ।
राघोपुर पे भी ये सच्चाई है क्या? tejashwi yadav का गढ़ है वो।
अरे tejashwi yadav के क्या गढ़ है वो हम लोग से कोई छुपा हुआ नहीं है, ठीक है ना। आप जाकर के वोट के रेशियो उठा करके देखिए कि इस बार विधानसभा में लोकसभा के जो चुनाव हुई, लोकसभा के चुनाव में देखिए कि कितना परसेंट ज़्यादा वोट किए। तीस से पैंतीस परसेंट ज़्यादा खुलेआम वोट किए। हर बूथ पर आप लिस्ट उठा करके देख लीजिए, जहां की सिर्फ यादवों के वोट है <clears throat> वहां पर भी हम लोग पैंतीस से चालीस परसेंट वोट आया। तो ये कहना अब जो है ना, अब ये कहना वो जमाना चला गया, वो जमाना एक था जो चला गया। अब जमाना जो है ना विकास के, लोग विकास की बात करते हैं, लोग विकास चाहते हैं, हर लोगों को विकास चाहिए, हर लोगों को काम चाहिए, रोजगार चाहिए, शिक्षा चाहिए। वो रोजगार और शिक्षा हमारे नेता chirag paswan जी देखिए बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट का जो विजन है, जो काम करने का तरीका है, वो निश्चित रूप से हर लोग उनको सपोर्ट करते हैं और उनको दुलार और प्यार देते हैं, जिससे हमारे नेता कोई जात के अंदर राजनीति नहीं करते हैं।
अच्छा, इस बात में तो सच्चाई कहीं ना कहीं दिख रही है, खबर ऐसे ही नहीं आ रही है कि पिछले कुछ महीनों से एनडीए गठबंधन हम पार्टी है, उनके जो जीतन राम मांझी हैं और आपके chirag paswan हैं, कहीं ना कहीं उठापटक तो दिख रही थी कि एक क्रीमी लेयर वाले मुद्दे पे भी नहीं बने, उसको लेकर के जो है लोगों को मौका मिला बोलने का कि एनडीए में कुछ ऑल is well नहीं है।
देखिए सब ऑल is well है। ये बोलने की देखिए हमारे नेता हमेशा जो गलत चीज़ है उसका विरोध हमेशा शुरू से करते हैं। वो शुरू से जो इस चीज़ों को विरोध किए हैं वो अंत तक विरोध करेंगे। वो किसी के बातों में हाँ में हाँ नहीं बनाते। बिहार के जनता के हित का बात कैसे हो, बिहार के जनता का विकास कैसे हो, बिहार के लोगों का रोजगार कैसे मिले, यहाँ शिक्षा कैसे मिले, यहाँ से लोग रोजगार के लिए दिल्ली, बॉम्बे, मद्रास, गुजरात नहीं जाए, इसके लिए हमारे नेता chirag paswan
एक सवाल एक सवाल। chirag paswan जी ने कहा, चिराग आपके नेता हैं, कि जब मंदिर जाते हैं, वो मंदिर गए तो धुलवा दिए, धुलवा दिया जाता है मंदिर को, लेकिन आए दिन उनका एक रील्स viral होता है जिसमें कि वो हर मंदिर पे दिखते हैं। अब तो मंदिर नहीं धुलवा जाता, अब तो वो नेता बन गए हैं। तो ब्रांडेड नेता बनने में और ऐसे दलित होने में क्या अंतर है, वो बता सकते हैं?
देखिए देखिए कोई ब्रांडेड नेता होने में पहले तो सबसे पहले पहले तो वो दलित तब न ब्रांडेड नेता हुए। तो ऐसा नहीं नहीं, मंदिर अब देखिए, मंदिर धोने की जो प्रथा थी, ये सब देखिए, ये सब एक जमाना में था कि ये सब मंदिर धोने, अब ये सब चीज़ छुआछूत की बीमारी अब खत्म हो गई, अब छुआछूत की बीमारी।
अब तो मंदिर नहीं धुलवाया जाता। आप ही के नेता कह रहे हैं कि अब भी ऐसा होता है,
देखिए अब भी ऐसा होता है, कुछ लोग ऐसे हैं हमारे समाज में, हमारे समाज में कुछ ऐसे लोग हैं जो कि उस चीज़ों को वीडियो viral करने के लिए, अपने आप को फेम करने के लिए वो काम के करते हैं। अगर जितेंद्र यादव अगर मान ली कहीं मंदिर में गए पूजा करने, तो कुछ लोग ऐसे भी हैं कि उनके निकलने के बाद को मंदिर को धो, धो करके फोटो वीडियो बना करके अब वीडियो viral कर, देखिए ये फन्ना जी थे, ये फन्ना पासवान थे।
यानी कि इसमें सच्चाई नहीं है।
देखिए ये सब कोई सच्चाई नहीं, कहना कि समाज में कुछ ऐसे लोग हैं जो ये समाज को तोड़ने का काम करते हैं और समाज को हमेशा बिखराव करने का काम करते हैं, समाज को जोड़ते नहीं हैं। समाज को जोड़ना चाहिए। अब ये सब भेदभाव ये सब खत्म हो गई।
एक और प्रश्न ये भी है कि चाचा को वर्चस्व चाचा का कम करने के लिए chirag paswan कुछ भी कर सकते हैं, चाहे bjp के साथ कुछ भी डील करना हो।
देखिए चाचा के अच्छा अच्छा चाचा के क्या वर्चस्व, अगर चाचा अगर किसी तरह के, तो देखिए आप 24 का जो चुनाव लोकसभा में हुआ, उनकी क्या पार्टी का क्या स्थान रहा, तो हम लोग देखिए किन्हीं लोगों के बारे, अरे हम क्यों, अरे हमारा जितना अधिकार था उतना हमको अधिकार मिला, जितना मेरी भागीदारी थी उतना हमको हिस्सा मिला।
आप ही पे हकमारी का आरोप लगा कि आपकी पार्टी ने ही हकमारी की।
तो ये तो मेरे हिस्सेदारी और मेरी भागीदारी का, मेरे नेता का मेहनत है और मेरे पार्टी का मेहनत है। मेरे नेता और मेरे पार्टी जो दिन रात मेहनत करके जो इस तरह का प्लेटफॉर्म खड़ा कर दिया गया, बिहार में एक नया इतिहास आपने देखा, पाँच के पाँच सीट हम लोग जीतने का काम किए। तो मेरे नेता का जो विश्वास है जनता के प्रति काम करने का जो तरीका, उससे आपको यह समझना चाहिए कि बिहार में हर लोग एक नया बदलाव और नया एक काम की सोच रखते हैं।
chirag paswan के बारे में विपक्ष कहता है कि वो जो है हेलीकॉप्टर वाले नेताजी हैं, हेलीकॉप्टर से आते हैं, हेलीकॉप्टर चले जाते हैं, ज़मीनी स्तर के नहीं बन पाए, पिता वाला काम नहीं कर पाए।
देखिए लोग विरोधी तो यही सब बात ना बोलेंगे। मेरा नेता, मेरा नेता के आप कोई भी दिन आप उठा के देखिए, वो केंद्र में मंत्री है और केंद्रीय मंत्री होने के नाते उनको हर जगह आना जाना पड़ता है।
कितनी सच्चाई है?
अब उसके लिए अगर बिहार जब आते हैं तो घर में नहीं बैठते हैं, वो क्षेत्र में रहते हैं, चाहे कहीं भी हो, बिहार के किसी कोना में कोई भी घटना अगर घटती है, किसी तरह के अगर कोई जनता की अव्यवस्थित और व्यवस्था में अगर दिक्कत होती है, तो सबसे पहले हमारे नेता chirag paswan जाते हैं। रोड पे पसीने पसीने हमारे नेता chirag paswan होते हैं। हमारे नेता घर में बैठ करके, एसी में बैठ करके राजनीति नहीं करते हैं।
चलिए आखिरी सवाल, एनडीए में सब कुछ ऑल is well है?
सब ऑल is well है, हम लोग एकदम अच्छे से हैं और मेरी पार्टी और एनडीए के साथ एकदम इस तरह से मजबूती है कि जिसको कोई तोड़ नहीं सकता। एकदम गठबंधन जो है एकदम मजबूती के साथ है और आगे भी मजबूती के साथ रहेंगे।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये हमारे साथ लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के प्रवक्ता जितेंद्र यादव थे, आपने इनको सुना। बाकी आपकी क्या राय है? बिहार के संदर्भ में बात करें तो सियासी घमासान शुरू है। chirag paswan को लेकर कहा जा रहा है कि बागी तेवर दिखा रहे हैं, कभी भी कुछ भी कर सकते हैं। आप हमारे साथ बने रहिए, तब तक के लिए धन्यवाद।